With you till the day I die.
तो गाइस हमारे पास है एक ये भारत पे का Sound Box. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी फ्रेम हम यहाँ पर निकाल लेंगे और ये चालू कंडीशन में है। तो यहाँ पर मैं इसका बॉक्स भी इस फ्रेम में से बाहर निकाल लेता हूँ और उसके बाद हम इसे Music Box में कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सिम कार्ड लगा हुआ है क्योंकि ये चालू कंडीशन में है, तो इसे भी मैं यहाँ पर बाहर निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर एयरटेल की सिम है ये, इसे हम यहाँ पर बाहर निकाल लेते हैं। और इस जगह पे आप देख सकते हैं यहाँ पीछे की तरफ में यहाँ पर रबर लगी है और इसी के नीचे यहाँ पर हमें स्क्रू मिल जाएंगे जिससे ये यहाँ पर ओपन होगा। और यहाँ पर बैटरी लगी हुई है, लिथियम बैटरी है 3.7 वोल्ट की। और इसके बाद में पीसीबी लगी है जो कि यहाँ पर स्क्रू से कसी हुई है। तो इस तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं एक बैटरी है, पीसीबी है, स्पीकर है और यहाँ पर चार्जिंग का पोर्ट दिया हुआ है, चार्जिंग की लाइट दी हुई है। आगे की तरफ 4 बटन है, ऑन ऑफ का बटन है, वापस सुनने का है, वॉल्यूम कंट्रोल का है और यहाँ पर ये पीसीबी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एयरटेल की सिम इसमें लगी हुई थी और सिम जो थी यहाँ पर सिम स्लॉट में लगी थी जो कि इस तरफ है। पीछे की तरफ से यहाँ पर आप इसकी पीसीबी देख सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर सारा सामान मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। और ये जो काली पट्टी है यहाँ पर एक देख सकते हैं वायर लगा हुआ है, ये यहाँ पर एंटेना का काम करता है। इसके अंदर हम यहाँ पर एक ब्लूटूथ मॉड्यूल लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पावर देना है हमें 5 वोल्ट का, तो ग्राउंड और 5 वोल्ट, और यहाँ पर हमें सिग्नल देना है ग्राउंड, लेफ्ट और राइट के। तो ये वाला जो हमारे पास मॉड्यूल है ये हम इसमें लगाने वाले हैं। और एक एम्पलीफायर मॉड्यूल है हमारे पास, इसके अंदर यहाँ पर हमें पावर देना है 5 वोल्ट का ही, और यहाँ पर भी हमें सिग्नल देने हैं ग्राउंड, लेफ्ट और राइट के। और आउटपुट में 2 स्पीकर यहाँ पर हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसकी सोल्डरिंग कर लेते हैं और इसके अंदर सबसे पहले हम यहाँ पर ब्लूटूथ मॉड्यूल है वो कनेक्ट कर लेंगे। तो ग्राउंड वाला वायर हमने कनेक्ट कर लिया है और एक राइट वाला वायर कनेक्ट करेंगे जो कि आर में लगेगा। और इसका पावर जो है यहाँ पर हम लगा देते हैं। यहाँ पर हम 2 वायर और इसी में जोड़ देंगे जिससे हम इन दोनों मॉड्यूल को साथ में पावर दे सकें 5 वोल्ट का। और 2 हम तार लगाएंगे स्पीकर पे, तो यहाँ राइट वाले पे हम 2 तार कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर हमने राइट में दिया हुआ है तो हमें स्पीकर भी राइट में जोड़ना है, पावर हमने यहाँ पर देनी है। तो इस तरीके से ये हमारे कनेक्शन हो चुके हैं। एक यहाँ पर हमें इसे स्विच लगाना होगा ताकि जो हमारा म्यूज़िक प्लेयर सिस्टम है वो अलग से हम इसे ऑन और ऑफ कर सकें। तो इस जगह पे हम एक छोटा सा स्विच लगा देंगे और उसके बाद में जो दोनों मॉड्यूल है हमारे वो डबल टेप की मदद से हम यहाँ पर आपस में चिपका देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर हम इसे चिपका लेंगे।
अब यहाँ पर हम बैटरी के वायर में भी कट लगा लेंगे, यहीं से हम पावर को लेंगे। और दो जो मॉड्यूल हैं हमारे उनको सही जगह देख करके यहाँ पर हम ग्लू गन की मदद से यहाँ पर चिपका देंगे। और यहाँ पर प्लस वाला जो वायर है इसमें एक स्विच लगाया हुआ है, माइनस वाला हमने सीधे डायरेक्ट लगाया हुआ है। प्लस माइनस के दो वायर हो गए, दो वायर हमारे स्पीकर के हो गए। और पीसीबी जो हमने जैसी निकाली थी वैसी की वैसी हम यहाँ पर लगा देंगे। और जहाँ पर हमारे स्पीकर कनेक्ट है वहीं पर हमारा जो मॉड्यूल से आने वाला स्पीकर है वो कनेक्ट कर देंगे। तो स्पीकर हमारा दोनों जगह काम आएगा और बैटरी भी हमारा दोनों सिस्टम में काम आएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने बैटरी के कनेक्शन भी यहाँ पर कर दिए हैं। तो प्लस और माइनस का बैटरी का कनेक्शन भी यहाँ पर हो चुका है। और यहाँ पर जो स्विच है उसको भी हमें लगा लेना है और उसके बाद में टेपिंग कर लेंगे जो कि बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर हम इस पर अच्छे से टेपिंग वगैरह कर देंगे, वायर रूट की अच्छे से रूटिंग कर देंगे। तो यहाँ पर वायर जैसे कि तैसे हम अंदर लगा देंगे। यहाँ पर पूरा सेटअप हमारा लग चुका है। बैटरी भी हम जहाँ से जैसी निकाली थी वैसे ही यहाँ पर लगा देंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर ये लग चुकी है और जो स्क्रू हमने जहाँ से खोले थे वहीं लगा देंगे। और यहाँ पर हमारा सिम लगाने का हो गया और यहाँ पर हमारा स्विच हो गया। तो यहाँ पर हमारा बॉक्स जो है वो रेडी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भारत पे की एक ब्रांडिंग है, हमने यहाँ पर स्विच लगाया हुआ है वो है। और अब यहाँ पर इसे ऑन करते हैं। तो यहाँ पर चार्जिंग का पोर्ट दिया हुआ है, तो यहाँ पर चार्जिंग भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं इसके अंदर पिन लगा करके बताता हूँ आपको। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको 5 वोल्ट देना है। तो जो चार्जर है इसका चार्जर आता है, अगर आपके पास बॉक्स होगा तो आपको सब पता ही होगा। तो ये देख सकते हैं आप, इसकी चार्जिंग की लाइट भी बिल्कुल ओके है। तो यहाँ पर डब्बा दिखने में बहुत खूबसूरत है। आपके पास अगर यूज़ में डब्बा नहीं आ रहा है तो आप इसका म्यूज़िक प्लेयर बना सकते हैं। तो इसको यहाँ पर ब्लूटूथ से हम कनेक्ट कर लेते हैं और चलिए हम यहाँ पर एक म्यूज़िक सुन के देखते हैं।
With your red lips and funky beat, you better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
तो इसके अंदर जो स्पीकर लगा है वो लगा है 4 ओम 3 वाट का, उसके वजह से ये एक बढ़िया सा sound निकाल रहा है।
Swing those hips around. Can't stop, roll back down, my lady. Short, tall, thin or wide. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky.
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
तो गाइस इसका sound ज़बरदस्त है और इसमें लगने वाला ब्लूटूथ मॉड्यूल और एम्पलीफायर मॉड्यूल आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। और अगर आपके पास में इस टाइप का डब्बा ख़राब है, काम में नहीं आ रहा है, तो आप इस तरीके से इसका म्यूज़िक प्लेयर बना सकते हैं। तो गाइस आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में।